हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel thesciencetop में। आज की क्लास में हम भारतीय राज्य व्यवस्था का एक नया टॉपिक प्रधानमंत्री से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। भारत के प्रधानमंत्री ए नियुक्त होते हैं, बी मनोनीत होते हैं, सी निर्वाचित होते हैं, डी चयनित होते हैं। इसका राइट आंसर होगा ए नियुक्त होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? ए राष्ट्रपति, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी राज्यसभा का सभापति और डी उपराष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? ऑप्शन है हमारे पास ए राष्ट्रपति, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी उपराष्ट्रपति, डी मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के प्रधानमंत्री का पद ए संविधान द्वारा गठित है, बी परंपराओं पर आधारित है, सी संसद द्वारा पारित साधारण विधेयक द्वारा गठित है और डी उपयुक्त सभी असत्य हैं। इसका राइट आंसर होगा ए संविधान द्वारा गठित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकता है? ए केवल एक बार, बी केवल दो बार, सी कितनी ही बार और डी केवल तीन बार। इसका राइट आंसर होगा सी कितनी ही बार। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? ए लोकसभा अध्यक्ष, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी राष्ट्रपति। इसका राइट आंसर होगा सी प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? ए राष्ट्रपति, बी गृह मंत्री, सी प्रधानमंत्री, डी कैबिनेट सचिव। इसका राइट आंसर होगा सी प्रधानमंत्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। नीति आयोग का अध्यक्ष होता है ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी गृह मंत्री। इसका राइट आंसर होगा सी प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मंत्रिमंडल संघीय की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ए राष्ट्रपति, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी उपराष्ट्रपति, डी प्रधानमंत्री। इसका राइट आंसर होगा डी प्रधानमंत्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? ए अनुच्छेद इकसठ, बी अनुच्छेद सत्तर, सी अनुच्छेद पचहत्तर और डी अनुच्छेद पचासी। तो इसका राइट आंसर होगा सी अनुच्छेद पचहत्तर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? ए पच्चीस वर्ष, बी तीस वर्ष, सी पैंतीस वर्ष, डी चालीस वर्ष। इसका राइट आंसर होगा ए पच्चीस वर्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
भारत के प्रधानमंत्री ए राष्ट्रपति द्वारा चुने जाते हैं, बी राज्यों के मुख्यमंत्री द्वारा चुने जाते हैं, सी लोकसभा में बहुमत दल के नेता होते हैं और डी चुने नहीं जाते हैं बल्कि वंशागत होते हैं। इसका राइट आंसर होगा सी लोकसभा में बहुमत दल के नेता होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो ए वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे, बी वे निम्न सदन में बजट पर नहीं बोल सकेंगे, सी वे उच्च सदन में ही वक्तव्य दे सकते हैं और डी उन्हें प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण करने के बाद छः माह के अंदर निम्न सदन का सदस्य बनना पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर होगा ए वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के प्रधानमंत्री का पद ए परंपरा पर आधारित है, बी संविधान द्वारा सृजित है, सी संसद द्वारा सृजित है और डी राष्ट्रपति द्वारा सृजित है। तो इसका राइट आंसर होगा बी संविधान द्वारा सृजित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। नियुक्ति के समय निम्न में से कौन प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था? A Morarji Desai, B Rajiv Gandhi, C VP Singh और डी पीवी नरसिंह राव। तो इसका राइट आंसर होगा डी पीवी नरसिंह राव। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण करने के समय राज्यसभा का सदस्य थी या था? A H D Deve Gowda, B PV Narasimha Rao, C Shrimati Indira Gandhi और डी लाल बहादुर शास्त्री। तो इसका राइट आंसर होगा सी श्रीमती इंदिरा गांधी। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय विधानसभा का सदस्य था? A Chaudhary Charan Singh, B I K Gujral, C VP Singh और डी एच डी देवगौड़ा। तो इसका राइट आंसर होगा डी एच डी देवगौड़ा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। लोकसभा का विश्वास मत प्राप्त किए बिना ही प्रधानमंत्री पद पर कार्य करने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। A Chaudhary Charan Singh, B Morarji Desai, C VP Singh और डी चंद्रशेखर। तो इसका राइट आंसर होगा ए चौधरी चरण सिंह। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया? A Lal Bahadur Shastri, B Gulzarilal Nanda, C Shrimati Indira Gandhi और डी मोरारजी देसाई। तो इसका राइट आंसर होगा बी गुलजारीलाल नंदा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अविश्वास प्रस्ताव के कारण सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री को अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ा? A Morarji Desai, B VP Singh, C Chaudhary Charan Singh और डी श्रीमती इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर होगा ए मोरारजी देसाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना त्यागपत्र दे दिया था? A Morarji Desai, B Chaudhary Charan Singh, C Shrimati Indira Gandhi और डी लाल बहादुर शास्त्री। तो इसका राइट आंसर होगा बी चौधरी चरण सिंह। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक कौन आसीन रहा? A Chaudhary Charan Singh, B Lal Bahadur Shastri, C Jawaharlal Nehru और डी इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर होगा सी जवाहरलाल नेहरू। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बने A Chandrashekhar, B I K Gujral, C Chaudhary Charan Singh और डी मोरारजी देसाई। तो इसका राइट आंसर होगा डी मोरारजी देसाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं A Rajiv Gandhi, B Lal Bahadur Shastri, C Morarji Desai और डी इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर होगा ए राजीव गांधी। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं A Lal Bahadur Shastri, B Morarji Desai, C Jawaharlal Nehru, D I K Gujral. तो इसका राइट आंसर होगा बी मोरारजी देसाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाले प्रथम व्यक्ति हैं A Jawaharlal Nehru, B Morarji Desai, C Indira Gandhi और डी चौधरी चरण सिंह। तो इसका राइट आंसर होगा बी मोरारजी देसाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए? A Bhajpa, B Janata party, C Janata Dal, D Sajpa. तो इसका राइट आंसर होगा बी जनता पार्टी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 1975 से 1977 के बीच आपातकाल के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? A Rajiv Gandhi, B Morarji Desai, C Charan Singh और डी इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर होगा डी इंदिरा गांधी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी गृह मंत्री और डी स्वास्थ्य मंत्री। तो इसका राइट आंसर होगा ए प्रधानमंत्री। Thank you for watching. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।